Hello friends, welcome back to our YouTube channel. तो जो है कल 5 मई 2022 को श्रीदेव सुमन उत्तराखंड यूनिवर्सिटी ने B.Ed entrance 2022 के लिए जो है नोटिफिकेशन जारी किया है। तो कल 5 मई को ही नोटिफिकेशन आया है। तो अभी आपने देखा था जो 2021 टू 2023 का जो सत्र था, इसके लिए पेपर जो है ला, लास्ट ईयर 2021 में नवंबर लास्ट वीक में हुआ था। नवंबर लास्ट वीक 2021 में इसका पेपर हुआ था। कोविड के चक्कर में काफ़ी लेट हुआ था पेपर और अभी आ, मार्च में इसके एडमिशन चल रहे थे। ठीक है, मार्च 2022 तक इसके क्या चल रहे थे, एडमिशन चल रहे थे। ठीक, और जो एच एन बी जी है उसने अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं निकाला है। 2022 टू 2024 का जो सत्र है इसके लिए एच एन बी जी ने और कुमाऊं यूनिवर्सिटी दोनों में से ही किसी ने अभी तक नोटिफिकेशन नहीं निकाला है। तो एच एन बी जी का तो मुझे एक्सपेक्टेड है कि वो थोड़ा सा लेट मेरे ख्याल से फॉर्म निकालेंगे, क्योंकि अभी श्रीदेव सुमन की इवन पे, पिछला पेपर जो था 2021 वाला वो श्रीदेव सुमन का लेट हुआ था और एच एन बी जी का दो महीने मेरे ख्याल से पहले हो गया था। लेकिन एच एन बी जी का एडमिशन अभी अप्रैल 2022 तक भी चल ही रहे थे। ठीक है, श्रीदेव सुमन के तो मार्च में ख़त्म हो गए थे और जो एच एन बी जी था उसके अप्रैल 2022 तक चल ही रहे थे। तो सब जो है कोविड के चक्कर में हुआ था लेट। तो फ़िलहाल अभी 2022 का केवल श्रीदेव सुमन ने ही निकाला है। तो देखते हैं कि आपके फॉर्म भरने की डेट कब से स्टार्ट है और कब आपके पेपर होने की डेट उन्होंने दी है फ़िलहाल की। ठीक है, तो यहाँ चलते हैं। तो ये देखो आपको बोल रखा ऑनलाइन आवेदन पत्र पंजीकरण प्रारंभ होने की तिथि, यानी कि आप रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट कर सकते हैं, दस पाँच दो हज़ार बाईस से। मतलब अभी फॉर्म भरना स्टार्ट नहीं हुआ है, आज है छः, तो आज है छः मई, तो जो अभी है पोर्टल खुलेगा जब से आपके रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन होना शुरू हो जाएंगे वो खुलेंगे दस मई से। ठीक है, और पत्र पंजीकरण की अंतिम तिथि, ठीक है, तो रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है आपको दस जून दे रखी है, यानी कि ठीक एक महीना आपके पास। ठीक है, ये भी जो है बढ़ने के चांसेस हैं, क्योंकि श्रीदेव सुमन ने पिछली बारी भी देखा था आपने कि बहुत डेट बढ़ाई थी उन्होंने, एक महीने से काफ़ी ज़्यादा हो गया था। तो फिलहाल जो उन्होंने डेट दे रखी है रजिस्ट्रेशन की लास्ट वो है जून दस जून को। ठीक है, और जो है आपको फ़ीस पे करने के लिए दो दिन एक्स्ट्रा दिए गए हैं, यानी कि बारह जून तक आप फ़ीस पे कर सकते हैं। और जो यहाँ पे फ़िलहाल उन्होंने डेट दे रखी है entrance exam की, वो दे रखी है छब्बीस जून। ठीक है, तो काफ़ी टाइम है आपके पास प्रिपरेशन करने के लिए। तो दस मई को आपका रजिस्ट्रेशन होना स्टार्ट हो जाएगा, दस जून तक लास्ट रजिस्ट्रेशन डेट है, बारह तारीख तक आप फ़ी पे कर सकते हैं एंड ट्वेंटी जून को, सॉरी ट्वेंटी सिक्स जून को फ़िलहाल इन्होंने क्या दे रखी है, प्रवेश परीक्षा तिथि एंट्रेंस एग्जाम की डेट दे रखी है। वो भी एक्सपेक्टेड है, हो सकता है इससे लेट चले जाए, जुलाई में हो पेपर। ठीक है, तो अब देखते हैं कि हमारे एंट्रेंस एग्ज़ाम की फ़ी कितनी है। तो जो जिनको आइडिया नहीं है तो पिछले साल भी थाउजेंड ही रुपीज़ जो है फ़ीस थी और इस बार भी थाउजेंड रुपी ही फ़ीस है जनरल, ठीक है, ओबीसी और अगर आपके पास ई डब्ल्यू एस है तो उनके लिए भी थाउजेंड रुपीज़ ही फ़ीस है। लेकिन हाँ, ये ध्यान रखना ई डब्ल्यू एस वालों को थोड़ा सा बेनिफिट यहाँ मिल जाता है कि आपके लिए जो है हर एक कॉलेज में सीट्स जो होती हैं वो रिज़र्व होती हैं, ठीक है, और आपको फ़ीस में भी थोड़ा कंसेशन मिल जाता है, ठीक है। ये फिर बाद में बात करेंगे। आपको अगर इन सब चीज़ों के बारे में जानना है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं बता दूँगी आपको, ठीक है। और जो आपके पास एस सी एस टी वाले हैं और जो विकलांग हैं उनके लिए छः सौ रुपये फ़ीस है, ठीक है। और ये तो रही आपकी केवल एंट्रेंस एग्ज़ाम की फ़ीस। आपको बाद में जब आपका रिज़ल्ट आएगा तो जैसे पिछली बारी था, पिछली बारी सात सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा रुपये भी पे पे करने थे। आ, किसके लिए? काउंसलिंग के लिए, ठीक है। तो आप लगा लो सत्रह सौ लगभग आपका पूरा खर्चा आएगा बिफोर एडमिशन, ओके। और अब देखो जो एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए जो केंद्र हैं, ठीक है, जो सेंटर है वो कहाँ कहाँ पढ़ सकते हैं। आपका गोपेश्वर है, श्रीनगर है, नई टिहरी, देहरादून, कर्णप्रयाग, पौड़ी, उत्तरकाशी, रुड़की, अगस्त्यमुनि, कोटद्वार, ऋषिकेश, हरिद्वार। तो जो भी आपका नियर बाय सेंटर होगा तो एग्ज़ाम में वो जब आप रजिस्ट्रेशन कर रहे होंगे, फॉर्म फिल कर रहे होंगे, तो आपके पास चॉइसेस आएंगी, तो अपनी चॉइसेस के हिसाब से आप जो है अपने नज़दीकी सेंटर के हिसाब से उनको प्रायोरिटी दीजिएगा, ठीक है। तो देखो प्रवेश परीक्षा का कार्यक्रम देखो ये कब होगा, छब्बीस जून को जो आपका पेपर होना है वो होगा दस से एक बजे। और आपको पता है, नहीं पता तो आपके दो पेपर आते हैं, दो सेक्शन में आता है, एक ए और बी, ठीक है, डेढ़ डेढ़ घंटा दोनों के लिए मिलता है। और पहले पेपर में आपकी आती है लैंग्वेज, यानी कि कोई भी जैसा आप इंग्लिश चूज़ करेंगे तो इंग्लिश से क्वेश्चन बनेंगे, हिंदी चूज़ करते हैं तो हिंदी से क्वेश्चन बनेंगे, एंड जनरल जो है जनरल नॉलेज सामान्य ज्ञान से, आर्ट से बन सकते हैं, सिविक्स से बन सकते हैं, और जो है करंट अफेयर से आप क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। और जो आपका बी पेपर होता है वो जो भी आप स्ट्रीम आपकी है, जैसे साइंस है तो आपको जो है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से क्वेश्चन बनेंगे, और अगर आपके आर्ट्स है तो जो भी आपके आर्ट्स के सब्जेक्ट हैं उनसे आपसे इन उनसे आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कॉमर्स है तो कॉमर्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अब हम देखते हैं एलिजिबिलिटी, कौन कौन B.Ed का फॉर्म भर सकता है, आप एलिजिबल हैं कि नहीं। इसके लिए जो है नोटिफिकेशन में लिखा गया है कि अगर आपने किसी भी यूजीसी अप्रूव्ड विश्वविद्यालय से स्नातक या परास्नातक किया है, ठीक है, ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, तो यहाँ पे भी इन्होंने दो चीज़ों में बांट दिया। अगर आप ओबीसी हैं या एससी एसटी कैटेगरी में आते हैं और अगर आप जनरल कैटेगरी में आते हैं, ठीक है, तो ओबीसी और एससी एसटी के लिए यहाँ पे है कि आपका जो है लैंडमार्क है फोर्टी फाइव परसेंट, आपके ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन पे forty five percent marks at least होने चाहिए, ठीक है, फोर्टी फाइव परसेंट से अबव है तो कोई बात नहीं, वो तो एलिजिबल है ही है, लेकिन अगर आपके फोर्टी फाइव परसेंट से कम है और साफ साफ मेंशन है कि forty nine sorry forty four point nine, इसको आप राउंड ऑफ करके फोर्टी फाइव नहीं माना जाएगा, फोर्टी फोर पॉइंट नाइन वाला परसेंटेज वाला बच्चा भी इसके लिए एलिजिबल नहीं है, वो फॉर्म नहीं भर सकता है, ठीक है। आपके लिए एटलीस्ट कितने परसेंटेज होनी चाहिए आपकी, फोर्टी फाइव परसेंट होनी चाहिए ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में। दूसरा इन्होंने जनरल वालों के लिए लिखा है कि जनरल वालों के लिए एटलीस्ट कितनी होनी चाहिए, फिफ्टी परसेंट होनी चाहिए।
ठीक है, इसमें भी सेम है कि राउंड ऑफ जैसे 49.9 वाला भी एलिजिबल नहीं है, वो B.Ed का फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उनकी परसेंटेज 50 से कम है। इसको आप ये मत समझ लीजिए, समझ लीजिएगा कि राउंड ऑफ करके वो 50 मान लेंगे। तो आपकी एटलीस्ट कितनी होनी चाहिए, 50%। किसके लिए, जब आप जनरल में, और अगर आप O B C S C S T में से आते हैं तो आपके लिए जो लैंडमार्क है वो है 45%, ठीक है। तो देखो दू-, तो देखो दूसरी और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो भी 2022, अ, B.Ed entrance exam का फॉर्म भरना चाहते हैं उनमें से ज़्यादातर बच्चे, अ, एम एस सी अभी फाइनल और बी एस सी फाइनल में होंगे, है ना, बी एस सी फाइनल या एम एस सी फाइनल में होंगे, तो वो लोग भी यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। जो पहले से पास आउट हो गए हैं, ठीक है, उनका तो ठीक है, वो तो भर ही सकते हैं, लेकिन यहाँ पे साफ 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 मेंशन है कि अगर आप बी एस सी फाइनल ईयर या एम एस सी फाइनल ईयर में हैं तो आप जो है, अ, बिल्कुल इस फॉर्म को जो है भर सकते हैं, आप एलिजिबल हैं इस फॉर्म को भरने के लिए, ठीक है। और अब देखें इंजीनियरिंग वालों के लिए स्पेशली यहाँ पे मेंशन है कि इंजीनियरिंग जिसमें विज्ञान और गणित की विशेषता हो में 55% अंक, उम, प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी अथवा इसके समतुल्य अन्य अर्हता वाले अभ्यर्थी प्रवेश, अ, प्रवेश परीक्षा के लिए पात्र होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इंजीनियरिंग वालों, वालों के लिए कितना लैंडमार्क है यहाँ पे 55, ठीक है, 55 से नीचे होंगे तो नहीं भर पाओगे, 55 से अबव वाले तो भर सकते हैं, ठीक है। और जो, अ, इंजीनियरिंग में ही जो, अ, अनुसूचित जाति और एस सी एस टी वाले जो रिजर्व कैटेगरी वाले हैं वो कितना कर सकते हैं, वो उनके लिए लैंडमार्क होगा 50, ठीक है। बाकी जो जनरल वगैरह होंगे उनके लिए 55% और जो, अ, अ, जो है रिजर्व सेक्शन में आते हैं उनके लिए 50%, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अ, पेपर कैसा कैसा होगा, पेपर का पैटर्न क्या है, किस तरीके से पिछली बारी पेपर आया था, कितने नंबर का होगा, ये सारे क्वेश्चंस के लिए मैं अगला वीडियो बनाऊंगी, ठीक है। तो इस वीडियो का पर्पज़ यही था कि आपको आपके एग्जामिनेशन डेट और एलिजिबिलिटी बता दी जाए। तो फिर बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। इसी के साथ जो नेक्स्ट वीडियो आएगा वो डिटेल डिस्कशन आएगा कि आपका पेपर कैसे कैसे आना है, ओके।
तो तीन घंटे का पेपर आएगा, वो सब हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो गाइज़ अगर वीडियो ने आपको हेल्प किया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.